Hello everyone, welcome back to my channel kunjofficial, our your channel. कैसे हो आप लोग? आई होप सो आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। आज के वीडियो में बताने वाली हूं, जी हाँ, महाशिवरात्रि व्रत कथा। महाशिवरात्रि व्रत कथा। गरुड़ पुराणों के अनुसार इस दिन एक निषाद राजा अपने कुत्ते के साथ शिकार खेलने गया, किंतु उसे कोई शिकारी नहीं मिला। वे थककर भूख प्यास से परेशान होकर तालाब के किनारे बैठ गया, जहां बेल वृक्ष के नीचे शिवलिंग था। अपने शरीर को आराम देने के लिए उसने कुछ बेलपत्र तोड़े जो शिवलिंग पर गिर गए। अपने पैरों को साफ करने के लिए उसने उन पर तालाब का जल छिड़का, जिसकी कुछ बूंदें शिवलिंग पर भी जा गिरी। ऐसा करते समय उसका एक तीर नीचे गिर गया, जिससे उठाने के लिए वे शिवलिंग के सामने झुका। इस तरह शिवरात्रि के दिन शिव पूजन की पूरी प्रक्रिया उसने अनजाने में ही पूरी कर ली। मृत्यु के बाद जब यमदूत उसे लेने आए तो शिव के गणों ने उसकी रक्षा की और उन्हें भगा दिया। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये महाशिवरात्रि व्रत कथा? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.